दोस्तों, आखिर क्या था रहस्य जो कृष्ण ने शिशुपाल के सौ अपराध क्षमा कर दिए थे? श्री कृष्ण ने प्रण किया था कि मैं शिशुपाल के सौ अपमान क्षमा करूंगा, अर्थात उसे सुधरने के लिए सौ मौके दूंगा। लेकिन ये प्रण क्यों किया था, इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शिशुपाल तीन जन्मों से श्री कृष्ण से बैर भाव रखे हुआ था। इस जन्म में भी वो विष्णु के पीछे पड़ गया था। दरअसल शिशुपाल भगवान विष्णु का वही द्वारपाल था जिसे कि सनकादि मुनियों ने श्राप दिया था। ये जय और विजय अपने पहले जन्म में हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष, दूसरे जन्म में रावण और कुंभकर्ण तथा अंतिम तीसरे जन्म में कंस और शिशुपाल बने। आखिर शिशुपाल क्यों करता था सबका अपमान? क्योंकि शिशुपाल रुक्मणी से विवाह करना चाहता था। रुक्मणी के भाई रुकम का वो परम मित्र था। रुकम अपनी बहन का विवाह शिशुपाल से करना चाहता था और रुक्मणी के माता पिता रुक्मणी का विवाह श्री कृष्ण के साथ करना चाहते थे। लेकिन रुकम ने शिशुपाल के साथ रिश्ता तय कर विवाह की तैयारियां शुरू कर दी थी। श्री कृष्ण रुक्मणी का हरण कर ले आए थे। दूसरा कारण यह है कि चेदी के यादव वंशी राजा शिशुपाल कंस और जरासंध का मित्र था। शिशुपाल ने श्री कृष्ण को घेरने के लिए जरासंध का हर मौके पर साथ दिया। शिशुपाल को यह भी मालूम था कि श्री कृष्ण मुझे सौ अपराध करने तक नहीं मारेंगे। शिशुपाल कृष्ण की बुआ का लड़का था। जब शिशुपाल का जन्म हुआ तब उसके तीन नेत्र तथा चार भुजाएं थी। वो गधे की तरह रो रहा था। माता पिता उसे घबराकर उसका परित्याग कर देना चाहते थे, लेकिन तभी आकाशवाणी हुई कि बालक बहुत वीर होगा तथा उसकी मृत्यु का कारण वो व्यक्ति होगा जिसकी गोद में जाने पर बालक अपने भाल स्थिर नेत्र तथा दो भुजाओं का परित्याग कर देगा। इस आकाशवाणी और उसके जन्म के विषय में जानकर अनेक वीर राजा उसे देखने आए। शिशुपाल के पिता ने बारी बारी से सभी वीरों और राजाओं की गोद में बालक को दिया। अंत में शिशुपाल के ममेरे भाई श्री कृष्ण की गोद में जाते ही उसकी दो भुजाएं पृथ्वी पर गिर गई तथा लाटवर्ती नेत्र ललाट में विलीन हो गया। इस पर बालक की माता ने दुखी होकर श्री कृष्ण से उनके प्राणों की रक्षा मांग की। श्री कृष्ण ने कहा, मैं इसके सौ अपराधों को क्षमा करने का वचन देता हूँ। कालांतर में शिशुपाल ने अनेक बार श्री कृष्ण को अपमानित किया और उनको गाली दी, लेकिन श्री कृष्ण ने उन्हें हर बार क्षमा कर दिया। एक बार की बात है कि जरासंध का वध करने के बाद श्री कृष्ण, अर्जुन और भीम इंद्रप्रस्थ लौट आए। तब धर्म और युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ की तैयारी करवा दी। उस यज्ञ से ऋषि आचार्य होते थे। यज्ञ में युधिष्ठिर ने भगवान वेद व्यास तथा अन्य कई राजाधिकारियों को भी बुलाया था। यज्ञ पूजा के बाद यज्ञ की शुरुआत के लिए समस्त सभा सदस्यों में इस विषय पर विचार होने लगा कि सबसे पहले किस देवता की पूजा की जाए। तब सहदेव जी उठकर बोले, श्री कृष्ण ही सभी के देव हैं, जिन्हें ब्रह्मा शंकर भी पूजते हैं, उन्हीं को सबसे पहले पूजा की जाए। पांडुपुत्र सहदेव के वचन सुनकर सभी ने उनके कथन की प्रशंसा की। भीष्म पितामह ने स्वयं अनुमोदन करते हुए सहदेव का समर्थन किया। तब धर्मराज युधिष्ठिर ने शास्त्रोक्त विधि से भगवान श्री कृष्ण का पूजन आरंभ किया। इस कार्य से छेदीराज शिशुपाल अपने आसन से उठ खड़ा हुआ और बोला, हे सभा सदस्यों, मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कालवश सभी की मति मारी गई है। क्या इस बालक सहदेव से अधिक बुद्धिमान व्यक्ति इस सभा में नहीं है जो इस बालक की हाँ में हाँ मिलाकर अयोग्य व्यक्ति की पूजा स्वीकार कर ली गई है? क्या इस कृष्ण से आयु, बल तथा बुद्धि में कोई और बड़ा नहीं है? क्या इस गाय चराने वाले ग्वाले के समान कोई और यहाँ नहीं है? क्या गीदड़ सिंह का भाग प्राप्त कर सकता है? ना इसका कोई कुल है, ना जाति, ना ही इसका कोई वर्ण। राजा याति के शाप के कारण राजवंशियों ने इस यदुवंश को वैसे ही बहिष्कृत कर रखा है। ये जरासंध के डर से मथुरा त्याग कर समुद्र में जा छिपा था। भले ये किस प्रकार अगर पूजा पाने का अधिकारी है। इस प्रकार शिशुपाल श्री कृष्ण को अपमानित कर गाली देने लगा। ये सुनकर शिशुपाल को मार डालने के लिए पांडव, मत्स्य, केकय और नरपति क्रोधित होकर हाथों में हथियार ले उठ खड़े हुए, किंतु श्री कृष्ण ने उन सभी को रोक दिया। वो वाद विवाद होने लगा, परंतु शिशुपाल को इससे कोई घबराहट न हुई। श्री कृष्ण ने सभी को शांत कर यज्ञ शुरू करने को कहा, किंतु शिशुपाल को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। उसने फिर से श्री कृष्ण को ललकारते हुए गाली दी। तब श्री कृष्ण ने गरजते हुए कहा, बस शिशुपाल, मैंने तेरे एक सौ शब्दों को क्षमा करने की प्रतिज्ञा की थी, इसलिए अब तक तेरे प्राण बचे रहे। अब तक सौ पूरे हो चुके हैं। अभी भी तुम खुद को बचा सकने में सक्षम हो। शांत रहकर यहाँ से चले जाओ या चुप बैठ जाओ, इसी में तुम्हारी भलाई है। लेकिन शिशुपाल पर कृष्ण की चेतावनी का कोई असर नहीं हुआ। अंत उसने काल के वश होकर अपनी तलवार निकालते हुए श्री कृष्ण को फिर से गाली दी। शिशुपाल के मुख से अपशब्द निकलते ही श्री कृष्ण ने अपना सुदर्शन चक्र चला दिया और पलक झपकते ही शिशुपाल का सिर कटकर गिर गया। उसके शरीर से एक ज्योति निकलकर भगवान श्री कृष्ण के भीतर समा गई। तो दोस्तों, ये था कारण जिस कारण से भगवान श्री कृष्ण उसके सौ अपराध को क्षमा कर दिए थे और अंत सौ अपराध पूरे होने पर उसकी मृत्यु कर दी गई। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और वीडियो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।